आज से 500 साल पहले दिल्ली की सत्ता पर मुगल सल्तनत का परचम बुलंद हो चुका था और इसके बाद शाहत के सीहसन पर अकबर की हुकूमत थी अकबर विस्तारवादी नीती का बादशाह था शुरुवात से ही अकबर ने आसपडोस के राज्यों को मुगल सल्तनत के जंडे के नीचे लाने की प्रयास शुरू कर दिये पूर्व को जीतने के बाद अकबर ने अपने पश्चिम अभियान में राजपुताने की रियासतों पर मुगल ध्वज फहराने की शबत ली इसी के तहट राजपुताने में सबसे पहले आमेर रियासत ने अपनी पगड़ी उतार कर अकबर की बादशाहत वाली मोगल सत्ता को स्विकार कर लिया शुरू में तो राजपुताने की दोसे रियासतों ने आमेर रियासत को एक तुर्क की अधेंता स्विकारने पर धिकारना शुरू कर दिया पर बाद में धीरे धीरे इन रियासतों ने भी अकबर की सत्ता को स्विकार कर लिया जब राजस्थान की बड़ी बड़े रियासतें अपनी मदबंस्त शान को गुलामी की बेडियों में बांधने में लगी हुई थी उस वक्त मात्र मेवाड अपने स्वाभिमान की चमक बिखेरते हुए पूरी दुनिया के साथ खड़ा था इस समय मेवाड पर राणा उदै सिंग का शासन हुआ करता था जिन्होंने अपने पूरवजों की भांती किसी की अधेंता को स्वीकार नहीं किया इन्होंने अकबर को पत्र भिजवाया कि हमारे राजा सिर्फ भगवान एक लिंग जी हैं हम तो मात्र उनके दिवान हैं पर फिर भी अकबर ने राणा उदै सिंग पर भारी दबाव बनाना शुरू कर दिया आसपडोस के राजाओं को उदै सिंग के पास भेजा जाने लगा इन ही परिस्थितियों में दिन गुजरते रहे और एक दिन अचानक मौसम बदलने लगा बादलों की घमासान गर्जना के बीच राणा उदै सिंग की सबसे बड़ी राणी माता जैवंता बाई ने एक पुत्र को जन्म दिया मजबूत बदन बड़ी आँखें मुसकान बिखेरता चेहरा बड़ा मन मोहक लग रहा था राणा उदै सिंग ने महल की औरतों से अपनी राणी की हाल चाल पूछे तभी पाली की दासियों ने जवाब दिया शेरनी ने शेर को जना है राणा पुत्र पाकर बड़े खुश होने लगे वे कभी राणा कुमभा के बनाई वज़ास्तंभ को देखने दोड़ते तो कभी बप्पा रावल की तलवार को प्रणाम करने सरदारों ने पूछा हुकुम कुमर जी का नाम क्या होगा राणा शांत होकर बोले जिस तरह सूरज अपनी चमक से धर्ती को रोशन करता है उसी तरह मेरा पुत्र अपने शौरे के प्रताप से मेवाड को रोशन करेगा अतह इसका नाम प्रताप होगा कुमर प्रताप सिंग सिसो दिया माता जैवंता बाई कृष्ण भक्त थी उन्होंने शुरू से ही कुमर प्रताप को भग्वान कृष्ण और महा भारत की युधकलाओं का ज्यान दिया रानी जेवंता बाई कुमर प्रताप को बताती कि किस तरह उनके दादा राना सांगा ने अपनी तलवार की धार से दिल्ली की बादशाहत को रक्त से नहलाया किस तरह उनके परदादा बप्पा रावल का शौरे के रक्त में नहाया हुआ कलेजा जब अरब की धर्ती पर गर जा तो आने वाले 400 सारों तक कोई भी विदेशी भारत की तरफ आँख उठाने की हिम्मत नहीं कर पाया सिसोधिया वंश के इस अतीत को सुनते हुए प्रताप बड़े होने लगे समय आने पर उनको गुरु कुल भीज दिया गया जहां प्रताप सुभह का समय गुरु कुल में बिताते दोपहर के समय वे भीलों की बस्तियों में चले जाते शाम होते होते प्रताप लोहारों के गावों में निकल जाते उनको हत्यार बनाने की कला सीखने में बड़ा आनन दाता था जरता के बीच इस कदर घुल मिल जाने पर प्रताप सब के चहेते बन गए भीलों ने उनको की का कहकर बुलाया तो वहीं लोहारों ने उनको अपना राजा मानना शुरू कर दिया कुमर प्रताप बच्पन से ही वीर, स्वाभिमानी और हठी स्वभाव के थे उनका शरीर सामानने बच्चों से कई गुना मजबूत था उन्होंने छोटी सी उम्र में ही अफगानियों की बस्ती पर धावे बोलने शुरू कर दिये मेवाड से होकर गुजरने वाली मुगल सेना पर वे गुलेल से हमला कर देते कुमर के इन कारनामों को देखते हुए सब को लगनी लगा था कि बड़े होने पर वे महा प्राक्रमी योधा बनेंगे और प्रताप ही भविश्य में मेवाड के राणा बनेंगे उदय सिंग जी की कई राणिया भी थी जिनसे उनको कुल 33 संताने थी पर उदय सिंग जी की सबसे प्रिय राणी थी धीर बाईसा इनकी बात को राणा उदय सिंग अधिक महत्व देते थे इन ही की कहने पर राणा उदय सिंग जी ने इनके पुत्र जगमाल को मेवाड का भावी राणा घोशित कर दिया शास्त्रों के अनुसार सदैव बड़ा पुत्र ही राजा बनता है पर सागर जैसे विशाल हृदय वाले कुमर प्रताप ने पिता के इस आदेश को मानते हुए छोटे भाई जगमाल को राज सत्ता देना स्वीकार कर लिया किन्तु सभी सामंत, सरदार और राज्य की जनता ने उदर सिंग के फैसले पर विरोध किया वे कुमर प्रताप को ही अपना राणा मानते थे समय के साथ राणा उदर सिंग का स्वास्थ बिगडनी लगा और सन 1572 आते आते उनका स्वर्गवास हो गया उनके अंतिम संसकार में कुमर प्रताप सहित मेवाड का प्रतेक व्यक्ति आया पर कुमर जगमाल इस समय महल में अपना राज्य भिशेक करवा रहा था ऐसी संकट की घड़ी में जगमाल के अपने पिता के अंतिम संसकार में उपस्तित ना होने के कारण सभी सरदारों ने यहीं गोगुंदा की पहाडियों पर रक्त से मेवाड के असली हुक्म श्री कुवर प्रताप का राज्य भिशेख कर दिया सरदार रावत कृष्णदास चुंडावत ने राणा प्रताप की कमर में तलवार बांधते हुए ललकार लगाई मेवाड मुकुट केसरी कूर प्रताप सिंग आज से मेवाड के राणा है यहीं से राणा प्रताप ने अपने सरदारों के साथ कुंभल गड़ की तरफ पूच किया राणा के आने की खबर सुनकर छोटा भाई जगमाल राजगड़ी छोड़ कर अक्बर की शरण में भाग गया जिसके बाद साल 1573 को कुंभल गड़ की राजगदी पर वीर शिरोमनी महाराणा प्रताप का विधिवत रूप से राज तिलक कर दिया गया कौन है ये महावीर जिसे दुनिया ने मेवाड मुकुट हिंदुवा सूरज के नाम से नवाजा मेवाड की राजगदी पर बैटने वाले महाराणा प्रताप एक ही वार में घोडे सहित दुश्मन को काट डालते थे वो पर्म स्वाभिमानी शिव भक्त थे जिनके नाम से ही दिल्ली की बादशाहत काप जाया करती थी उन्होंने जंगलों में रहना स्विकार कर लिया पर कभी अकबर की गुलामी स्विकार नहीं की 72 किलो का भाला, 81 किलो के चाती कवच और 208 किलो के भारी वजन के साथ महाराना युद्ध भूमी में निकलते जिनके रोद्र रूप को देख सामने वाला दुश्मन अपना रास्ता पलट देता हल्दी घाटी के युद्ध में विशाल मुगल सेना को जबरदस्थ टकर दी दिवेर के युद्ध में मुगल सत्ता को गुटनों पर ले आए अपनी चापा मार युद्ध नीती के दम पर मेवाड को फिर से आजाद करवा कर केसरिया ध्वजल लहरा दिया मुगलों के 36 किलों को जीत कर 40,000 मुगलों को आत्म स्मर्पन के लिए मजबूर कर दिया जिनके भाले की नौक से शत्रू का रक्त कभी सूखा नहीं जिनकी तलवार ने कभी पराजय का मूद देखा नहीं ये गाथा है उस महाराना की जिसके सामने हर भारतिये बारम बारनत मस्तक होता है ये गाथा है रुद्र रोप एक लिंग अवतारी महाराना प्रताप की आईए डिमांडिंग पंडित के साथ देखते हैं हुकुम श्री महाराणा प्रताप के इतिहाद से जुड़े उन अनसुलजे पन्नों की पूरी दास्ता फरवरी 1572 को महाराणा हुकुम ने मिवार की राजगद्दी संभाली इस समय मिवार की स्थिती काफी खराब थी पिता उदै सिंग जी के समय मुगलों के साथ हुए युद्ध में मिवार की पूरी वैवस्था बेहाल हो चुकी थी खजाना खाली था और चितोड सहित मिवार के बड़े भाग पर मुगलों का अधिकार हो चुका था और अकबर मिवार के बचे हुए इलाके पर भी अपना अधिकार करना चाहता था महरणा प्रताप ने राजा बनते ही अपने समस्त सर्दारों को बुलाया और उनसे कहा की रगकुल मान सदैव उचा रहेगा मिवार की छाती पर लहराता मुगल ध्वज मेरा कलेजा कीर देता है बहुत जल्द हवाओं का रुख बदलेगा मिवार पर केसर या ध्वज पूरी शान से लहराएगा मिवार का भविश्य जरूर चमकेगा मैं शपत लेता हूँ जब तक मेवार को पूर्ण स्वतंत्र नहीं करवा लेता तब तक मैं शांत नहीं बैठूंगा राज महलों में नहीं रहूंगा पलंग पर नहीं सौंगा सोने चांदी के बर्तनों में भोजन नहीं करूंगा मेरे वीरो स्वाभिमान की दहाड से हमारा टक्राव अब विशाल फोजों से होगा तयार हो जाएए सभी सरदारों ने प्रतिगात के स्वर में अपनी तलवारें लहराई पूरा दरबार महाराना प्रताप की जैकारों से गूंज उठा इसी के साथ महाराना प्रताप ने अपनी सेना को संगठित करना शुरू किया उन्होंने बेवाड के भीलों के गावों का दोरा किया भील युद्धाओं को अपने साथ जोड़ना शुरू किया लोहारों को हत्यारों के जखीरे बनाने का काम सोपा गया सरदारों को प्राचीन युद्ध कलाओं का अभ्यास करवाया जाने लगा महारणा प्रताप द्वारा सेना निर्मान के समाचार दिल्ली के बादशाह अकबर तक पहुँचने लगे अकबर ने भी राणा प्रताप को रोकने की पूरी तैयारियां शुरू की उन्होंने महारणा प्रताप से अपनी अधिनता स्विकार करवाने के लिए अपने दूत भेजने शुरू किये इसी के साथ अकबर ने अपने दर्बार के सबसे चतुर और वाक पटु दर्बारी जलाल खांक कोर्ची को महारणा प्रताप के पास मिवाड भेजा पर महाराना प्रताप ने अधिन्ता की बात सुनकर जलाल को तुरंत रवाना कर दिया इसके एक साल बाद अक्पर ने आमेर के राजा मान सिंग को महाराना प्रताप के पास भेजा इस समय महाराना प्रताप उदैपुर में थे मान सिंग सीधा उदैपुर आ गया महारणा हुकुम ने मान सिंग का एक अतिथी के तरह सतकार किया महारणा प्रताप उदै सागर जील तक मान सिंग का स्वागत करने के लिए आए इस जील के सामने वाले टीले पर आमेर के राजा के लिए दावत की वैवस्था की गई थी भोजन तयार हो जाने पर मान सिंग को बुलावा भेजा गया महारणा प्रताप ने अपने पुत्र अमर सिंग को अतिथी की सेवा के लिए लगा दिया पर महारणा प्रताप भोजन के लिए नहीं आए मान सिंग द्वारा हुकुम के बारे में पोचने पर अमर सिंग ने बताया कि पिता जी को सरदर्ध है वे नहीं आपाएंगे आप भोजन करके विश्राम करें मान सिंग ने भोहे तांते हुए कहा कि राणा जी से कहो कि उनके सरदर्ध का कारण मैं समझ गया हूँ मान सिंग ने राणा प्रताप के बिना भोजन स्विकारने से मना कर दिया तब राणा प्रताप ने उन्हें संदेश भेजा कि जिस राजपूत के समंद एक तुर्क से हो उनके साथ भला करन राजपूत भोजन करेगा अब मान सिंग जवाब देने की स्थिती में नहीं था क्योंकि रणा प्रताप ने तो उन्हें बुलावा भेजा ही नहीं था मान सिंग ने भोजन को छुआ तक नहीं केवल चावल के कुछ कणों को जो अन देवता को अरपन किये थे उन्हें अपनी पगड़ी में रखकर वहां से चला गया घोडे पर बैठकर मान सिंग ने रणा प्रताप से कहा कि दिल्ली की बादशाहत को अस्विकार करना एक संघर्ष को चुनोती है यदि आपकी इच्छा दुखों में रहने की है तो एक दिन आपकी इच्छा जरूर पूरी होगी मान सिंग ने आँखे तान कर आगे कहा मैं तुम्हारा अभिमान चूर्ण कर दूँगा अगली मुलाकात युद्ध भूमी में होगी रणा प्रताप ने उत्तर दिया मैं प्रतिक्षा करूँगा ऐसे ही अकबर ने महाराना प्रताप के पास अपने चार दूट भेजे पर महाराना प्रताप ने अकबर की अधिन्ता स्वीकार नहीं की महाराना प्रताप द्वारा अधिन्ता स्वीकार ना करने पर सन 1576 में अकबर अपने सभी सेनापतियों के साथ अजमे राधम का यहां अक्बर ने मान सिंग को एक लाह की विशाल मुगल सेना का सेनापती घोशित किया 3 अप्रेल 1576 को मान सिंग विशाल मुगल फोज लेकर मेवाड विजय के लिए निकल पड़ा दो महीने चलने के बाद मान सिंग खमनोर नामक गाव में पहुँचा महाराना प्रताब के भील सिपाहियों ने अपने राणा को संदेश भिजवाया कि हुकम मान सिंग असंख के मुगल सेना को लेकर मिवाड की तरफ बढ़ रहा है पर महाराना प्रताब तो कबसे अपनी तलवार की धार मजबूत कर ही रहे थे वे भली भांती चानते थे कि युद्ध अवश्य होगा इधर मान सिंग बनास की नदी के मैदानों में आ पहुँचा मान सिंग ने यहां मुलेना गाम में अपना डेरा लगाया दूसरी तरफ महाराना हुकुम ने अपनी बीस हजार की सेना के साथ उससे चै मिल सामने लोसिंग गाउं में अपना पड़ाव डाला विशाल मुगल सेना में राजपूत और मुगल थे जबकि महाराना प्रताप की सेना में राजपूत, भील पठान और लोहारों के गामों के लोग थे 18 जून 1576 को संसार के अनोके युद्ध का आगाज हुआ आकाश में घंगोर बादल थे और धीमी धीमी हवाईं चल रही थी कभी कभी बिजली की तेज गडगड़ा हट हो रही थी इसी बीच मुगल सेना आगे बढ़ने लगी तभी महाराना प्रताप ने अपने हरावल दस्ते को शत्रू पर प्राहार करने के लिए आगे भेजा हुकुम्प की हरावल सेना ने आगे बढ़ रही मुगल सेना के तीन हरावल दस्तों को पूरी तरह से नश्ट कर दिया इस घनगोर हमले से घबरा कर मुगल सेना का हरावल खेमा लूण करन के नेत्रित्व में भेडों के जुंड की तरह भाग निकला अब मेवाड और मुगल सेना आमने सामने आ चुकी थी तभी वीर, वीराट, मेवाड, मुकोट, हिंदुवा सूरज, महाराना प्रताप ने युद्ध भोमी में प्रवेश किया राणा श्री के युद्ध में आते ही मुगल खेमे में दहशत का माहौल फैल गया महाराना जिस और बढ़ जाते, वहाँ शक्त्रों की लाशों के धेर लग जाते मुगलों ने पहली बार महाराना प्रताप को देखा था इससे पहले सिर्फ उनका नाम ही सुना था बंदायूनी ने अपनी किताब में महाराना प्रताप के संबंध में लिखा कि वो बहुत लंबे, मजबूत और ताकतवर थे प्रताप हाथ में तलवार लेकर जब चलते थे तो ऐसा लगता था कि मानो आधी सेना को अकेले ही लेकर डूबेंगे उनके चेहरे पर सदैव गुसे की लकीरें चमकती रहती थी युद्ध भूमी में शुरुवात से ही किसी मुगल सैनिक ने उनको छेड़ने की हिम्मत नहीं की महारणा प्रताप की सेना ने तीन घंटों में ही लाशों के धेर लगा दिये घबराई हुई मुगल सेना अरवली की घाटे की तरफ भागने लगी मुगलों को भागते देख सेना पती महितर खान जोर जोर से चलाने लगा कि बादशाह सलामत अकबर विशाल सेना लेकर खुद युद्ध भूमी में आ रहे हैं ये शब्द सुनकर भागती मुगल सेना सोच में डूब गई कि भागे तो अकबर मार देगा नहीं भागे तो राणा मार डालेगा महाराना प्रताप अब मान सिंह को युद्ध भूमी में धूढने निकल पड़े जिसने कहा था कि अगली मुलाकात युद्ध भूमी में ही होगी तभी हुकुम ने देखा कि मान सिंग हाथी पर बैठा था महाराना प्रताप ने बड़े वेग से चेतक के अगले पैरों को मान सिंग के हाथी के मस्तक पर टिका दिया और अपने भाले से मान सिंग पर करारा प्रहार किया पर मान सिंग अपने हाथी पर लगे हौज में छुपकर बैठ गया पर राणा शुरी के करारे वार से उसका महावत मारा गया मान सिंग के हाथी की सूंड में एक तलवार लटकी हुई थी जिससे चेतक का अगला पैर कट गया इस समय तक महारणा प्रताप के पैर में एक गोली लगी हुई थी उनके शरीर पर असंख घाव थे पूरा शरीर खून से लथपत हो चुका था तभी सादड़ी रियासत के जाला बिदा ने कहा कि हुकम आपके प्रिय चेतक को इलाज की जरूरत है और आपके पैर पर भी गोली लगी है जिससे जहर फैल सकता है आप तुरंत वैद्य जी के पास जाएं महारणा प्रताप अपने घोडे चेतक को अपने पुत्र की तरह प्यार करते थे उन्होंने जाला बिदा को मेवाड का राज छत्र दिया और बोले सेना को पूरा नित्रित्व देना और स्वयम चेतक पर सवार होकर युद्ध को पूरी तरह से पहाड़ियों की तरफ मोड लिया जहां पहाड़ियों पर भीलों ने युद्ध का मोरचा संभाल लिया मुगलों को अब एक नई टकर मिली महाराना प्रताप चेतक को लेकर प्रवतों की और निकल पड़े यहाँ चेतक ने 26 फिट की गहरी खाई को कूद कर पार कर लिया और बलीचा गाउ में घायल चेतक नीचे गिर कर बेहोश हो गया तभी महाराना प्रताप का छोटा भाई शक्ति सिंग जो मुगल सेना की तरफ से लड़ रहा था महाराना प्रताप का पीछा करते हुए यहां तका पहुँचा महाराना प्रताप बेहोश चेतक को सहला रहे थे कि तभी उनकी नजर शक्ति सिंग पर पड़ी और उन्हें शक्ति सिंग से कहा सीना खुल्या मार भाला तुम गोद गुलामी टीकन लगे भारत माते कह दूँगा तेरे पूत दामन में बिकन लगे शक्ति सिंग बड़े भाई के शब्दों को सुनकर फूट फूट कर रोने लगा और भाई के पैरों में जागिरा इधर हल्दी घाटी के मैदानों में घमासान युद्ध चल रहा था घाटी के दरों में राणा पुंजा भील और राजपूत सरदार मुगलों को भीशन टकर दे रहे थे अंतमे मान सिंग ने हल्दी घाटी के दर्रों में जाने की बजाए मुगल सेना को वापस अजमेर चलने का आदेश दिया अकबर की विशाल साधन संपन सेना का गर्व मेवाडी सेना ने मिट्टी में मिला दिया मान सिंग और आसव खान जब खाली हाथ अक्बर के सामने उपस्थित हुए तो क्रोधित अक्बर ने तीन महीने तक उनके दर्बार में आने पर पाबंदी लगा दी उनकी संपत्ती को जब्द कर लिया गया उनका वेतन और सभी सुविधाओं को तुरंत रोक दिया गया हल्दी घाटी के भयानक युद्ध के बाद महाराना प्रताप अपनी सेना के साथ कुम्भल गड़ आ गए विनाशकारी युद्ध का पासा महाराना प्रताप के पक्ष में था पर इस समय तक उनका खसाना खाली हो चुका था हल्दी घाटी के चार महीने बाद ही सन 1577 में अक्बर ने एक बार फिर शहबाद खान के नित्रित्व में भारी सेना कुम्भल गड़ पर हमला करने के लिए भेजी हल्दी घाटी जैसे विशाल युद्ध के बाद एक नया युद्ध मिवार की सेना के लिए भारी था अतहा महाराना प्रताप ने किले को त्याग दिया कुम्भल गड़ पर शहबाद खान का अधिकार हो गया कुछ महीनों के बाद महाराना प्रताप ने फिर से सेना तयार की और पूरी तैयारी के साथ शाहबाज खांपर आक्रमण करके कुंभलगड को वापस जीत लिया कुंभलगड विजय के बाद महारणा प्रताप ने आगे की रणनीती बनाने के लिए सभी सरदारों को बिलवाया जहां सरदारों ने हुकुम से कहा कि हमें सिंध की तरफ निकलना चाहिए जहां हम धन का बंदोबस्त करके एक विशाल सेना का निर्मान करेंगे और सीधा अक्बर पर आक्रमण करेंगे इसी उदेश्य से महाराना प्रताप भान सोनगरा को कुम्भल गड का किलेदार नियुक्त करके गुजराद की तरफ निकल गए आगे इसी रास्ते में महाराना प्रताप ने शहाबाज खां को दो बार पराजित करके वापस लोटने पर मजबूर किया गुजराद पहुचने के बाद महाराना प्रताप ने चूलिया गाउं में अपना डेरा लगाया जहां परमदानवीर भामा शाह ने महाराना प्रताप के लिए अपना ख़जाना खोल दिया उन्होंने महाराना प्रताप को 25 लाख रुपए की सहायता दी इतने बड़े धन को पाकर हुकुम पुनह सेना की तैयारियों में जुट गए बस यहीं से असली संघर्ष की शुरुवात होती है महाराना प्रताप ने सिंध जाने की बजाए पुनह मेवाड की तरफ कूच किया और सन 1582 में दिवेर के दर्रों में स्थित मुगल थानों पर आधी के समान तूट पड़े हुकुम रुद्र रूप धारन कर चुके थे उन्होंने अपने सामन्तों को आदेश दिया कि किले को चारों तरफ से घेर लो कोई बचकर नहीं निकलना चाहिए तभी महाराना प्रताप के पुत्र अमर सिंग ने अकबर के चाचा सुल्तान खान पर भाला भैका जो सुल्तान खान के घोड़े सहित आर्क पार निकल गया यहां 36,000 मुगलों ने महाराना प्रताप के सामने आत्म समर्पन कर दिया महाराणा ने दिवेर के किले पर केसरिया ध्वज लहरा दिया मुगलों की दिवेर हार से बुखलाई अक्वर ने सन 1584 में महाराणा प्रताप को बंदी बनाने के लिए भेजा पर जगनात का च्वाहा बुरी तरह से पराजित हुआ उसने महाराणा प्रताप से माफी मांगी और बकाईदा हरजाना भी दिया इसी के बाद महाराणा प्रताप ने कमल मीर के किले को जीत लिया जहां अमर सिंग ने कमल मीर के मुगल अधिकारे अब्दुल्ला को कई टुकडों में काट डाला इनहीं लगातार जीतों के बाद 1585 में महाराना प्रताप ने चावंड को जीत कर उसे अपनी राजधानी बनाया जिसके बाद उन्होंने लगातार एक एक करके मुगलों के 32 किलों को जीत कर अकबर की नींदें हराम कर दी मान सिंग से उसके देश द्रोहों का बदला लेने के लिए महाराना प्रताप ने अपनी सेना लेकर आमेर के माल पुरा पर आकर्मन किया जहां से उन्होंने मान सिंग की बेशुमार दौलत को अपने कबजे में लिया अक्बर ने स्विकार कर लिया था कि राजपुताने के इस शेर को कोई कैद नहीं कर सकता उसने अब महाराना प्रताप को ना छेडने में ही अपनी भलाई समझी इसके बाद 12 सालों तक महाराना प्रताप ने ऐसा शासन किया कि मेवाड के वैपार को चार चांद लग गए मेवाड की खोई हुई जमक वापस लोटने लगी 19 जनवरी 1597 को 57 वर्ष की आयू में हुकम शेर के शिकार पर निकले थे जहां धनुष की प्रत्यंचा खिंचते हुए हुकम देवलोक सिधार गए वीर शिरोमणी महाराणा प्रताप की देश भक्ति और अमर स्वाभिमान ने हर भारतिय के मन में उनके लिए अपार सम्मान जागरित किया कमियों ने भी अपनी कलम से महाराणा की कीरती का कुछ यू बखान किया धर्म रहेगा और प्रित्वी भी रहेगी पर मुगल सामराज्य एक दिन नश्ट हो जाएगा अतह हेराना विशंभर भगवान के भरोसे अपने निश्चे को अटल रखना अब्दुरहीम खान एक खाना जिसने अपने घोडों को कभी शाही सेना में भेज कर दाग नहीं लगवाया जिसने अपनी पगडी किसी के सामने नहीं जुकाई उसके शासनकाल में जनता को किसी से कोई भै नहीं रहा उसकी तलवार और भाला ही उसका सच्चा साथी था वो वैदिक मार्क का अनुवाई था जिसने अनेक मंदिरों का निर्मान करवाया उसके शत्रों भी उसकी वीरता और स्वाभिमान के सामने जुक जाते थे उसकी शपत थी प्रताप के इस मुख से अकबर के लिए सदैव तुर्क ही निकलेगा अतह हे राना जब जब भी कलम महाराना प्रताप लिखेगी तब तब सिर्फ महान महान और महान ही लिखा जाएगा दोस्तों इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगी है कृपया इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करें